ये हीटसिंक आपका नेचुरल जो है कूलिंग के लिए दिया गया है। लेकिन फ़ैन को ऑन करके देख लेते हैं। दोस्तों, देख सकते हैं फ़ैन का आवाज़। ये है Ahuja की तरफ़ से एक booster Amplifier. चलिए इसके बारे में एक बार जान लेते हैं। हेलो दोस्तों, दास ऑडियो एंड electrical आपके सामने फिर से एक नया वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले आप चैनल को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इस चैनल पे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। और दोस्तों, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि इस वीडियो पे कुछ भी जो नॉलेज की बातें है जिसको जानने की ज़रूरत पड़े वो इसे शेयर कर सके और इससे जानकारी हासिल कर सके। चलिए, आज हम लोग देख सकते हैं एक Ahuja का एम्पलीफायर जो कि booster Amplifier है और ये एम्पलीफायर में हमने कुछ चेंजिंग किए हैं और चलिए इसके डिटेल एक बार देख लेते हैं। चलिए वीडियो में बने रहिए। तो ये है Ahuja की तरफ़ से एक booster Amplifier जिसका मॉडल नंबर है BR-250M है। ये एक PA power Amplifier है। इसमें सामने की ओर देख लेते हैं, दो खूबसूरत हैंडल दिया गया है और इसमें तीन वॉल्यूम का नोब दिया गया है। सबसे ऊपर देख लेते हैं, एक मास्टर का वॉल्यूम दिया गया है और इस और देख लेते हैं एक बेस का और Treble का नोब दिया गया है और ऊपर की ओर एक लेवल इंडिकेटर जो कि साउंड का इंडिकेटर को दिखाता है। इसमें आप maximum जीरो dB तक जा सकते हैं और कभी कभार प्लस थ्री dB होगा तो चलेगा, लेकिन maximum मत यूज कीजिएगा। और इस और एक सिलेक्टर स्विच दिया गया है। सिलेक्टर स्विच के ऊपर में दो इंडिकेशन लैंप दिया गया है, जिससे और सिलेक्टर स्विच आप बॉक्स की ओर करेंगे तो ये जलेगा और ड्राइवर हॉर्न की तरफ कीजिएगा तो ये जलेगा। आप अगर बॉक्स में यूज़ कीजिएगा तो इधर कीजिएगा, हॉर्न यूज़ कीजिएगा तो इस तरफ कीजिएगा। और एक देख लेते हैं हेवी ड्यूटी स्विच दिया गया ऑन ऑफ के लिए और उसके ऊपर एक पावर इंडिकेटर दिया गया है और उसको ऊपर दिया है ओवरलोड का इंडिकेटर है और एक ये रीसेट बटन दिया गया है। अगर कोई भी एम्पलीफायर में फॉल्ट होता है तो ये ओवरलोड का लाइट जलेगा और ये आपका जो है बाहर निकल जाएगा। इसे फिर दोबारा ऑन करने के लिए इसे अंदर की ओर पुश कीजिएगा, तब ये एम्पलीफायर रीसेट हो जाएगा और ऑन हो जाएगा। चलिए इसका बैक लुक एक बार देख लेते हैं। बैक में आप देख सकते हैं एम्पलीफायर को नीचे रखने के लिए चार माउंटिंग सपोर्ट दिया गया है। और इस और देख लेते हैं इनपुट के लिए आपको दो सॉकेट दिया गया है। अगर इसमें आप सिग्नल इन करते हैं ऑडियो, इससे आउट करके दूसरा एम्पलीफायर में भी दे सकते हैं। एक सिलेक्टर स्विच दिया गया है जिसमें ऑप्शनल है 200 मिली वोल्ट या फिर 1 वोल्ट। अगर आपका मिक्सचर या ऑडियो सिग्नल जैसे आपको आउटपुट देता है उस हिसाब से इसको सिलेक्टर स्विच को आप चेंज कीजिएगा। और इसमें देख लेते हैं आपको कॉमन फोर ओम और एट ओम जो है स्पीकर के लिए दिया गया है। अगर आप सिंगल स्पीकर यूज़ करते हैं तो आठ ओम का यूज़ कीजिएगा। अगर आपके पास आठ ओम का दो स्पीकर है तो उसे अगर आप पैरेलल कीजिएगा तो ये फोर ओम पे आएगा। और इसके बाद देख लेते हैं ये जो है LMT driver unit के लिए दिया गया है।
इसमें कॉमन 70 वोल्ट और 100 वोल्ट दिया गया है। अगर आपके पास 70 का LMT यूनिट है तो 70 यूज़ कीजिएगा, अगर 100 का है तो 100 वोल्ट आराम से आप यूज़ कर सकते हैं। इस और देखते हैं, इसमें बैटरी वोल्टेज के लिए दिया गया है 24 वोल्ट दिया गया है। अगर आपके पास दो बैटरी है उसे सीरीज करके 24 वोल्ट करके इस एम्पलीफायर को कर सकते हैं ऑन। और ये एक अर्थ कंडक्टर दिया गया है, एक फ्यूज दिया गया है और एक डेढ़ मीटर का पावर केबल दिया गया है। और इसमें आप देख सकते हैं एक आपका छह एम्पियर का टॉप दिया गया है। एक बार लोड कैलकुलेशन के बारे में देख लेते हैं। कंपनी की ओर से बोला गया है ये 250 वाट RMS इसका आउटपुट है। आप maximum 300 RMS आउटपुट दे सकते हैं। अगर आपके पास 12 इंची 16 ओम दो सौ वाट का स्पीकर है तो इसमें आप चार स्पीकर आराम से आप यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास जो है सोलह ओम का दो स्पीकर है तो एक तरफ हो जाएगा आठ ओम हो जाएगा और दूसरे तरफ आपका बारह इंची सोलह ओम का अगर दो स्पीकर है सौ वाट में तो आठ ओम हो जाएगा, आठ आठ चार ओम हो जाएगा। तो ये एम्पलीफायर आपको 400 वाट इजीली लोड ले लेगा। और हम इसमें मॉनिटर के लिए यूज करते हैं पंद्रह इंची 200 वाट का जो स्पीकर है, ये आठ ओम का स्पीकर है। दो स्पीकर को अगर हम लोग पैरेलल करते हैं तो चार ओम हो जाएगा। और उसमें हम लोग एक 20 वाट का ट्यूटर दिए हुए हैं। और ये एम्पलीफायर काफ़ी अच्छी तरह से लोड लेता है। हम लोग कंटिन्यूस प्रोग्राम पे कम से कम चार से पाँच घंटा यूज करते हैं। एम्पलीफायर बिल्कुल गर्म नहीं होता है। हमने इसमें क्या किया है चलिए आपको दिखाते हैं एक बार इस एम्पलीफायर को खोल के। हमने इस एम्पलीफायर को पहले से खोल के रखा है, चलिए एक बार इसे खोल देते हैं। चलिए इस एम्पलीफायर में क्या क्या है एक बार देख लेते हैं। दोस्तों इस एम्पलीफायर में आप देख सकते हैं दो ट्रांसफार्मर दिया गया है। सबसे पहले देख लेते हैं ये पावर ट्रांसफार्मर दिया गया है और ये दूसरा ट्रांसफार्मर जो है ये स्पीकर आउट के लिए दिया गया है। और उसके बाद देख लेते हैं इसमें टोटल छह मॉसफेट दिया गया है, तीन मॉसफेट इस तरफ दिया गया है और तीन मॉसफेट इस तरफ दिया गया है। और इसमें एक देख लेते हैं एक हैवी कैपेसिटर दिया गया है और इस तरफ एक देखिए डायोड दिया गया है और ये है एक ड्राइवर बोर्ड दिया गया है। और सामने की ओर देख लेते हैं इसमें एक कार्ड दिया गया है जो कि मास्टर बेस Treble के लिए कार्ड दिया गया है। इसमें हमने क्या मॉडिफिकेशन किया है देख सकते हैं। इसमें एक हेवी एसी का फैन लगा हुआ है जो कि फैन हम लोग जब भी इस एम्पलीफायर को ऑन करते हैं ये फैन कंटिन्यू चलता है और इससे क्या एम्पलीफायर बिल्कुल ठंडा रहता है। आप देख सकते हैं जो कि इस और आपको तीन मॉसफेट दिया गया है, ये एक हीटसिंक प्लेट में लगा हुआ है। और इस तरफ देख सकते हैं आपको तीन मॉसफेट दिया गया है जो कि हीटसिंक प्लेट में लगा हुआ है। ये हीटसिंक प्लेट इसलिए देता है कि कूलिंग के लिए नेचुरल कूल हो जाएगा एम्पलीफायर में और ये जो है गर्म नहीं होगा। लेकिन जो भी हल्का सा गर्मी होता है अगर इस फैन को हम लोग ऑन करते हैं, चलिए एक बार ऑन करके दिखा देते हैं आपको। अगर इस फैन को ऑन कर लेते हैं तो इसका अंदर में जो भी गर्मी होगा इस ओर से ये बाहर निकल जाता है। आपको दोनों हीट सिंक जो है अंदर के और गर्म होगा वो भी निकल जाएगा गर्मी से, और ये ड्राइवर बोर्ड ट्रांसफार्मर जो भी गर्म होगा इससे ये ठंडा कर देगा। हम लोग देख लेते हैं इस फैन में कितना ताकत है। देखिए ये एक पेपर को आप देख सकते हैं इसमें हवा का कितना प्रेशर है।
ये फ़ैन जो भी है आजकल जो है पावर एम्पलीफायर में यूज़ किया जाता है, हमने वो फ़ैन इसमें डाला है। इसके चलते एम्पलीफायर बिल्कुल ठंडा होता है। हम इसे चार से पाँच घंटा कंटिन्यू प्रोग्राम करते हैं, ये एम्पलीफायर गर्म नहीं होता है। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। दोस्तों, इस चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। चलिए, धन्यवाद।